Hello guys, welcome back to my YouTube channel and today we'll discuss about the railway recruitment cell West Central Railway. So so, uh, ये इसका जो नोटिफिकेशन है उसको आए हुए अप्रॉक्स वन मंथ हो गया है। Tomorrow will be the last date. So आप सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर को रात को ट्वेल्व ओ क्लॉक तक ही अप्लाई कर सकते हो, उसके बाद में नहीं कर सकते। इसका क्लोजिंग टाइम ट्वेल्व ओ क्लॉक है। सो this is जो आपका टोटल वैकेंसी आया है इसमें वो है टू फाइव टू वन, जिसमें अनरिजर्व का वैकेंसीज है one zero four six, S C का three seven five, S T one eight one, O B C six seven four, E W S two four one and total is two five two one. Eligibility condition में जो आपका age limit है वो मिनिमम फिफ्टीन ईयर होना चाहिए एंड मैक्सिमम ट्वेंटी फोर ईयर होना चाहिए। जब अप्लाई कर रहे हो उससे पहले ट्वेंटी फोर ईयर आपका कंप्लीट नहीं होना चाहिए। फाइव ईयर का रिलैक्सेशन मिलता है एस सी एस टी को, थ्री ईयर का मिलता है ओ बी सी को और टेन ईयर का मिलता है पी डब्ल्यू डी और कैंडिडेट को। ओके, then eligibility condition इसमें आपका टेंथ पास तो मतलब मिनिमम आपको टेंथ पास तो होना ही चाहिए। उसके ऊपर आपका इक्विवेलेंट डिग्रीज लाइक ट्वेल्थ वगैरह है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, बट अगर ट्वेल्थ पास नहीं, सॉरी टेंथ पास नहीं हो तो नहीं कर सकते हो अप्लाई। और उसका जो ट्रेड्स हैं जिस जिनमें आप अप्लाई कर सकते हो, carpenter, computer operator cum programming assistant, draftsman, electrician, fitter, painter, plumber, welder, ये सब आपके ट्रेड्स हैं, इनमें आप अप्लाई कर सकते हो। इनमें क्या क्या डिसेबिलिटी रिक्वायरमेंट है, अगर आपके अंदर कोई डिसेबिलिटी है तो आप अपना चेक कर सकते हो इसमें कि किस में आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि डिसेबिलिटी कुछ भी हो सकता है। अगर वो कम में है, जैसे आईज़ का अगर हम देखें, अगर आपका आई साइट का एक क्राइटेरिया होता है ना, सिक्स बाई सिक्स होता है, फोर बाई सिक्स होता है, तो ऐसे उसमें एक एग्जैक्ट बताया जाता है कि अगर आपका आइज़ इतना तक है तो आप अप्लाई कर सकते हो, अगर इससे नीचे आपकी आई साइट है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। सो लाइक that यहाँ पे दिया हुआ है maximum disability requirement, you can check out this. मैं स्क्रॉल नहीं कर रही हूँ वैसे, आप अपना वीडियो स्टॉप करके देख सकते हो इसे। Then mode of selection, mode of selection as I told you आपका टेंथ पास होना चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हो, और उसके साथ में आपका आईटीआई भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। टेंथ के बाद में आपने आईटीआई किया है तो भी अप्लाई कर सकते हो। यस, एप्लीकेशन फ़ीस हंड्रेड रुपीज़ है यहाँ पे सिर्फ candidate except those mentioned in yes S C S T, person with benchmark disability means P W D और वुमेंस के लिए कोई फीस नहीं है, ओनली मेल कैंडिडेट को ही हंड्रेड रुपीज़ लगेगा, वो भी जर्नल को।
Then procedure of payment of examination fees, तो ये वही होता है, पहले अपना एप्लीकेशन का सारा डिटेल फिल करना होता है। जो आपका लास्ट प्रोसेस होता है वो पेमेंट का होता है, और आप debit card, credit card, internet banking के थ्रू अपना पेमेंट कर सकते हैं। Documents required for applying online. So यहाँ पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए आपको? आपका फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर। मैं हमेशा ही बोलती हूँ, हर वीडियो में बोलती हूँ, ये तो अपना बना के रख लो। ये मोस्ट ऑफ द में ट्वेंटी के बी टू फिफ्टी के बी में ही रिक्वायर्ड होता है फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर। अप्लाई करने से पहले अपना ये बना के रखने का। दूसरा है सर्टिफिकेट में आपका टेंथ का मार्कशीट और पासिंग मार्कशीट दोनों आपको अप्लाई करना है वहाँ पे। Community certificate, S C S T O B C, caste certificate जिसको हम बोलते हैं वो, P W B D certificate, I T I certificate and marksheet issued by N C V T S C V T. Procedure to be followed for applying online, तो उसमें अपना पूरा डिटेल डालना है। आपका साइट दिया हुआ है यहाँ पे W W W dot W C R dot Indian railways dot government dot in पे जाके पोर्टल ओपन करना है, अपना सारा बायोडाटा उसमें डालना है। उसके बाद में आपको डॉक्यूमेंट्स आपके अपलोड करने रहते हैं जो भी आपका रिक्वायर्ड है वहाँ पे, एंड आफ्टर दैट आपको पेमेंट करना रहता है। अब यहाँ पे है इनवैलिड एप्लीकेशंस, आपका किस किस में वो आपको इनवैलिड हो सकता है applications. Application having any of the following deficiency, discrepancies और irregularities will be summarily rejected. किस किस में? Application without proper scan, photograph and signature, दोनों स्कैन होना चाहिए तभी वो आपका एक्सेप्ट करेगा एप्लीकेशन को। Application without proper certificate in respect of date of birth, educational vocational qualification, caste certificate and any other deemed irregularity. कुछ भी अगर आपका सही नहीं है आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा। Training period and stipend, ये बहुत सारे लोगों को इसी का पता करना रहता है। तो यहाँ पे selected candidate will be engaged as apprentices for the period as applicable for the designated trade and they will be paid stipend during their training as per extant rules. No hostel accommodation will be provided and selected candidate will have to make their own arrangement during their training as per Apprentices Act 1961 and they will be released on completion of the training. यहाँ पे आपको मिलता है स्टाइपेंड दिया जाता है during your training time, but कितना दिया जाता है ये मेंशन नहीं है। एंड या वन थिंग इज़, कोई हॉस्टल आपको प्रोवाइडेड नहीं होता है आपके ट्रेनिंग टाइम पे, आपको अपना ओन अरेंजमेंट करना पड़ता है।
उसके बाद में आपका वैकेंसीज दिया हुआ है, number wise seat means category wise. PWD में भी डिसेबिलिटीज़ हैं उनका अलग से है, L D V I H I M D सबका अलग से, एक्स सर्विसमैन का अलग से, यू आर का। वीडियो स्टॉप करके देख सकते हो, I am not scrolling it. Just one minute. यहाँ पे आपका कास्ट सर्टिफिकेट का फॉर्म दिया है कि इस फॉर्मेट में होना चाहिए आपका, ऐसा कुछ है। ये कास्ट सर्टिफिकेट के लिए है एस सी एस टी का, ये ओ बी सी का फॉर्मेट है। आपको अच्छे से क्लियर नहीं हो रहा होगा ना, I try to give the link the description box, then you can see, or else you can visit the website, official website of railway, from there also you can download it. This is income certificate and this one is for certificate of medical fitness. ये डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है। सो, आपका जो कुछ भी नोटिफिकेशन में था, I have just one minute, हाँ, I have covered all the points. So do like, share, subscribe my channel. Thank you. And yes, tomorrow is the last date. Apply now. Thank you.